अब बात करते हैं सीयम सिवराज सिंग के अनूठे अंदाज की जहां चुनावी सभा संबोधित करने आये सीयम सिवराज सिंग चोहान का एक अनूठा अंदाज सामने आया था वे सीपीई हेलीपेट जाते समय अचानक रेलवे स्टेशन की राज टी स्टॉल पर रुग गये थे उनके साथ सांसाद राव उदर प्रताप सिंग बिधायक डॉक्टर सीता सरन सर्मा एवं जिले के तीनू अन्य बिधायक भी मौझूद थे राज सिंग राजपूत इस दुकान के संचालक है उनकी पुत्र वधु विनीता पार्थ राजपूत इस बार पार्षत का चुनालड रही है पार्थ ने बताया कि पिछली बार उन्होंने सियम का काफिला रुकवा कर चाय पीने का निवेदन किया था लेकिन उन्होंने अगली बार चाय का वादा किया था सनिवार को भी सभा के बाद सियम का काफिला उनकी दुकान के सामने से गुजर रहा था तबी राजपूत ने उन्हें हाथ का इसारा कर चाय के लिए आमंत्रित किया था CM भी पूरे चुनावी मोड में थे अचानक काफिला रुकवा करवे चाय की दुकान पर चाय की चुस्किया लेने पहुँच के यहाँ पूरी आत्मीता के साथ राजपूत एवं उनकी टीम ने सभी को चाय पिलाई CM से विधायक सर्मा ने राजपूत का परचे कराया चाय पीने के दौरान CM ने जमकर हास परिहास भी किया था इस चाय चौपाल का वीडियो CM सिवराज सिंग ने अपने इंटरनेट मीडिया एकाउंट पर भी सेयर किया है अचानक CM की इस तरह खुली सड़क पर उतर कर चाय पीने का नजारा देख कर लोगों की भीर लग गई है कई योबा CM के साथ सिल्फी लेते हुए नजर आए हैं राजपूत पार्टी के पुराने नेता भी पूर विधान सभा अथ्यक्ष सर्गी इस्वर दास रोहाणी भी जबलपूर जाते समय हमेशा उनकी दुकान की चाय पीते थे कर दो सकत है कर दो्यकाट बगूँ नेके पूर पारी बगूँ जब वे काहाँ नेके तार्टी नेके झाला की बगाँ की लोगदी पूर फिते weग गुर्टी जाते हिए पूर धे हाल दोस्त पार्टी में पीते पूर जहाँ खलेते ही है को भीते हैं